हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. P.S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा रेड लाइन सिम्टम का पैंतीसवां वीडियो है। इसमें भी मैं आगे की तरह कुछ दवाइयों का रेड लाइन सिम्टम बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली दवाई का नाम है थाइमोल, थाइमोल मदर टिंचर। दोस्तों, ये जो है ऐसे पेशेंट को दिया जाता है जो अगर स्वप्न में देख रहे हैं कि हमने किसी के साथ में हम सेक्स कर रहे हैं और उनका जो नींद खुलती है तो उनका नाइट फॉल हो जाता है। हालांकि नाइट फॉल की बहुत सारी दवाइयां हैं, एसिड फास्ट, एग्नस, सेलेनियम, बहुत सारी दवाइयाँ हैं, लेकिन डॉक्टर हनीमन ने हर दवाइयों का एक गोल्डन सिम्टम ठीक कर दिया है। अगर जो है आप स्वप्न में देख रहे हैं कि हम किसी लड़की के साथ में सेक्स कर रहे हैं, आपका नाइट फॉल हो जाता है, तो आपको थाइमोल मदर टिंचर दस दस बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लीजिए, आपका इस तरह का स्वप्न में जो देख रहे हैं ये ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है प्रूनस स्पाइनोसा। इसको हमेशा जो है सिक्स पावर में या थर्टी पावर में दिया जाता है। दोस्तों, इसका एक यूनिक सिम्टम जो है पेशाब पर है, यूरिन पर है। इसमें क्या होता है कि आप जो है पेशाब करने गए हैं, आपका पेशाब जो है जब मुख तक आ गया, उसके बाद में पेशाब अंदर वापस चला गया, तो आप परेशान हो जाएंगे। आप अपने पेनिस पर प्रेशर डालेंगे कि किसी तरह निकल जाए, आप पेनिस को दबा दबा कर पेशाब निकालेंगे। तो अगर ऐसा सिम्टम मिलता है तो आप जो है प्रूनस स्पाइनोसा थर्टी पावर में चार चार बूंद करके अगर आप जो एक एक घंटा पर अगर लगातार लेंगे तो आपका पेशाब जो इस तरह का सिम्टम है वो ठीक हो जाएगा। लेकिन इसके साथ ही आपको फर्दर डायग्नोसिस करना पड़ेगा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है फ्यूकस, फ्यूकस मदर टिंचर। दोस्तों, यह उन पेशेंटों में दिया जाता है जिनका मोटापा बढ़ता जा रहा है, कंट्रोल नहीं हो रहा है, वो चाहे फैट से बढ़ता है और चाहे थायराइड से बढ़ता है। तो ऐसे पेशेंट को जिनको जिनका मोटापा अपने को कम करना है तो उनको जो चाहिए फ्यूकस मदर टिंचर दस दस बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लेंगे तो उनका जो है अगर थायराइड से हो रहा है तो थायराइड भी ठीक हो जाएगा और मोटापा भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों, हालांकि मोटापा कम करने की और सारी दवाइयाँ हैं, फाइटोलक्का बेरी मदर टिंचर है, कैलोट्रापिस भी है, लेकिन फ्यूकस भी मोटापा को कम करने की one of the best remedy, बहुत अच्छी दवाई है। हमने अपने पेशेंट को फ्यूकस से ही ठीक किया है। अगर थायराइड है तब सोने में सुहागा हो जाता है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है फिलिक्स मास मदर टिंचर। यह जो है उन पेशेंट में, उन बच्चों में, उन एडल्ट में दिया जाता है जिनके स्टूल में टेप वार्म आ गया, तो फीता वार्म की, टेप वार्म की ये बहुत बढ़िया दवाई है। दोस्तों, इसके पहले हमने वार्म के लिए एक दवाई बताई थी इम्बेलिया मदर टिंचर। वो इम्बेलिया मदर टिंचर सिंपल वार्म के लिए है, जैसे स्टूल में वार्म आ गया, ये दवाई जो है फिलिक्स मास टेप वार्म के लिए बहुत बढ़िया दवाई है। टेप वार्म के लिए आप फिलिक्स मास दस दस बूंद करके दिन में तीन बार लीजिए। अगर बच्चा है तो पाँच पाँच बूंद करके दीजिए, वो किसी तरह का टेप वार्म रहेगा वो स्टूल के साथ में निकल जाएगा।
दोस्तों, अगली दवाई का नाम है फ्रेक्सिनस, फ्रेक्सिनस मदर टिंचर। इस दवाई का सबसे बड़ा गोल्डन सिम्टम यह है कि ये दवा जो है फीमेल के लिए जानी जाती है। अगर जो है प्रेगनेंसी होने के बाद में लेडीज़ का अगर यूटेरस सामने की तरफ हो जाता है या पीछे की तरफ आ जाता है या प्रोलैप्स करने लगता है, तो ये जो है ऐसे मर्ज की रामबाण दवाई है। फ्रेक्सिनस मदर टिंचर दिन में तीन बार अगर लगातार कोई लेडीज़ पेशेंट ले ले और उनका यूटेरस में कोई दिक्कत है तो यह दवाई जो है रामबाण की तरह काम करती है। इसको दस दस बूंद करके दिन में तीन बार लेना है। दोस्तों, इसके पहले एक लेडीज़ दवाई का एक हमने दवाई बताया था एलेट्रिस फेरिनोसा, वो तब दिया जाता है जब किसी को जो है यूट्रस कमज़ोर हो गया है और बार बार अबॉर्शन हो जाता है। अब अगर जो बच्चेदानी का बाहर आना भीतर जाना, इसके लिए फ्रेक्सिनस मदर टिंचर रामबाण दवाई है। इसको दस दस बूंद करके दिन में तीन बार अगर लिया जाए तो लेडीज पेशेंट की यह प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाती है। दोस्तों, अगली दवा का नाम है ब्लाटा, ब्लाटा मदर टिंचर और ब्लाटा 200। दोस्तों, हालांकि हम लोग जानते हैं एक कहावत है कि दमा जो है दम के साथ जाता है, ठीक नहीं होता है। लेकिन दोस्तों, आपको यह मालूम होना चाहिए कि अगर किसी की सांस फूल रही है तो ब्लाटा मदर टिंचर दस दस बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए जब तक सांस फूलती है। उसके बाद में अगर उसको जो है आप देते हैं जो है 200 पावर में देते हैं सुबह शाम, और इसके साथ में एक दवाई और है बेसिलियम 200। अगर इसको आप अस्थमा के केस में अगर लगातार इसका कोर्स कर लेंगे, दमा जो है एकदम जड़ से ठीक हो जाता है। हमने बहुत से केस को इसी दवाई से ठीक किया है कि ब्लाटा 200 दो बूंद सुबह शाम लगातार कम से कम एक महीना, और उसके बाद में जो है बेसिलियम 200 हफ्ता में एक बार देने से दमा जो है जड़ से नष्ट हो जाता है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है बिफोराना। बिफोराना एक ऐसी दवाई है, आजकल जो लड़के होते हैं, जवान लड़के, वो जो है इतना मास्टरबेशन करते रहते हैं कि वो जो है कहीं भी काम करने जाते हैं, चाहे अपने ऑफिस में गए, चाहे अपने स्कूल में गए, चाहे कॉलेज में गए, तो वो मास्टरबेशन के लिए जगह खोजते रहते हैं कि हमको थोड़ा जगह मिल जाए तो हम मास्टरबेशन कर लें। तो दोस्तों, ये होम्योपैथी का यूनिक दवाई है और यूनिक सिम्टम है कि पेशेंट जो है मास्टरबेशन के लिए जगह खोजता है। अगर ऐसा सिम्टम रहे तो आपको देना है बिफोर आना देना है। बिफोर आना चार चार बूंद करके दिन में तीन बार अगर लगातार ले लिया जाए तो इस तरह का मास्टरबेशन की जो हैबिट है वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है बेलिस पर। दोस्तों, बेलिस पर एक ऐसी दवाई है, हम लोग जानते हैं कि आर्निका जो है किसी घर में किसी को चोट लग गया तो आर्निका दे देते हैं। तो आर्निका क्या है, सुपरफिशियल इंजरी है। अगर आपको स्किन के अपर सरफेस पर चोट लगी है आप आर्निका दे सकते हैं। थर्टी पावर में दीजिए, टू हंड्रेड पावर में एक दिन छोड़कर दीजिए, ये आर्निका हो गई। लेकिन दोस्तों, कभी-कभी चोट इतनी गहरी हो जाती है कि जिसका असर अंदर तक जाता है। तो अगर किसी को चोट लगे और ये आपको मालूम पड़ जाए कि ये चोट अंदर तक हो गई है तो आप जो है बेलिस पर दो दो बूंद करके तीन तीन घंटा पर लगातार कुछ दिन दे दीजिए, तो ये जो अंदर का जो चोट है, जो इंजरी जो अंदर में हो गई है, डीपर टिश्यू में हो गई है, वो जो है उसका दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा।
दोस्तों, अगली दवाई का नाम है मायरिस्टिका। मायरिस्टिका को आपको थर्टी पावर देना है। यह जो है होम्योपैथी की एक बहुत बढ़िया एंटीसेप्टिक दवाई है। मायरिस्टिका के विषय में डॉक्टर हनुमान ने बोल दिया है, जहाँ पर एलोपैथिक डॉक्टर का चक्कू चलता है, जहाँ पर उनका सर्जरी हो जाती है, तो यह दवा जो है ये चक्कू वाला काम करती है। तो आप अगर मायरिस्टिका देंगे तो वो चाकू की तरह काम करेगी और फोड़ा हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। दोस्तों, आज की हमारी अंतिम दवाई है रस्टक्स। हालांकि रस्टक्स आप जानते हैं कि ये जो है बात की दवाई है, ये बहुत सी चीज़ों में काम आती है, कम से कम एक सौ मर्ज में काम आती है। लेकिन इसका एक और सिम्टम यह है, अगर किसी पेशेंट ने, किसी व्यक्ति ने अगर किसी चीज़ का ऑपरेशन करवा लिया है और उसको दर्द हो रहा है, ऑपरेशन करने के बाद में जो दर्द होता है उसके लिए जो है रस्टक्स बहुत बढ़िया दवाई है। तो अगर जो है बच्चा है तो दो बूंद और एडल्ट हो तो चार चार बूंद करके दिन में तीन बार लिया जाए तो ऑपरेशन करने के बाद जो दर्द होता है वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आज हमने आपको कुछ दवाइयों का Red Line Symptoms बताया। अगर आपको हमसे TREATMENT लेना है तो आप WhatsApp में मैसेज करके अपना appointment बुक कर सकते हैं, या आप मेरे वेबसाइट में जाकर भी appointment बुक कर सकते हैं। मेरा वेबसाइट है W W W dot drpstiwari dot com. दोस्तों, आशा है आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे ही किसी वीडियो में। नमस्कारम।